Hello dosto, welcome back to my channel. आज की इस video में मैं आपको insert tab के अंदर पिक्चर ऑप्शन बताने वाला हूँ। तो दोस्तों insert tab के अंदर पिछली video में हमने टेबल के दोनों टैब सीख लिए थे। तो आज की video में मैं आपको पिक्चर का टैब सिखाने वाला हूँ, क्योंकि अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे लास्ट जो हमारा टैब है वो व्यू टैब है, लेकिन हम जैसे इसके अंदर पिक्चर को इंसर्ट करते हैं तो हमारे पास अलग से एक टैब ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसके अंदर अगर ms word में अगर हमें इमेज को इंपोर्ट करना है तो सबसे पहले हम इस insert tab पे आ जाएंगे। इसके बाद से हमें पिक्चर्स पे जाना है। तो इसमें हमें दो ऑप्शन मिलते हैं। तो पहले अभी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे this device. तो यहाँ पे सिंपल हमें इस पर क्लिक कर देना है, तो हमारे पास जो पिक्चर का फोल्डर है वो ओपन होके आ जाएगा। इसके बाद हमें सिंपली जो भी इमेज यहाँ से ओपन करनी है सिंपली इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको इंसर्ट करेंगे, तो यहाँ से हमारी पिक्चर जो है इसमें इंसर्ट हो जाएगी। इसके बाद से आप यहाँ पे ऊपर देखिए, ऊपर जो हमारा एक टैब आता है पिक्चर फॉर्मेट। अगर हम कहीं बाहर कहीं क्लिक करते हैं, जैसे यहाँ से मैं इसका साइज छोटा कर देता हूँ और कहीं बाहर में अगर इसमें क्लिक कर रहा हूँ, अभी हमारा कर्सर पेज के ऊपर है, अभी पिक्चर क्लिक करेंगे तो पिक्चर पे काम करेंगे, लेकिन अब अभी हम करेंगे तो हमारे पास अभी देखिए यहाँ पे टोटल सात टैब है। लास्ट हमारा जो टैब है हमारा व्यू टैब है, लेकिन जैसे ही मैं पिक्चर पे क्लिक कर रहा हूँ तो हमारे पास अलग से पिक्चर टैब ओपन हो जाता है। तो मैं आपको जो अलग से जो टैब ओपन होते हैं वो सारे टैब मैं आपको डिटेल में पढ़ा रहा हूँ। तो सबसे पहला ऑप्शन में मिल जाता है इसके अंदर रिमूव बैकग्राउंड ऑप्शन। तो इसके ऊपर तो हम बैकग्राउंड रिमूव करना नहीं है। अगर आपको किसी पर्सन की इमेज का बैकग्राउंड रिमूव करना है तो पहले यहाँ से मैं किसी पर्सन की इमेज को ओपन कर लेता हूँ। जैसे हमारे पास एक मॉडल है, इस पर क्लिक करके इसको इंसर्ट कर लेते हैं। तो अब क्या करना है, मैं चाहता हूँ जो इसका बैकग्राउंड है सारा का सारा ये मुझे डिलीट करना है, इसमें से रिमूव करना है। तो यहाँ से हम यूज़ करेंगे रिमूव बैकग्राउंड ऑप्शन। जैसे मैं क्लिक करूँगा तो इसके साथ में अलग से एक टैब आ जाता है। तो यहाँ पे इस वाले ऑप्शन का यूज़ क्या होता है कि आप जो इसमें ऐड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से इसमें से ऐड कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पे इसको जूम करके देखेंगे तो ये मुझे क्या करना है, जैसे ये एरिया मुझे हटाना है इसमें से, तो हम क्या करेंगे इसमें से इसको ऐड कर देंगे इस तरीके से, तो ये इसके अंदर से ऐड होगा। ऐसे यहाँ पे और भी जैसे इसका हाथ का एरिया है ये इसके अंदर अभी ऐड हुआ पड़ा है, मतलब ये इसको इरेज कर देगा, तो यहाँ से इसको अब ऐड कर देंगे। अभी मैं सिर्फ इतने एरिया यूज़ कर रहा हूँ, बाकी इतने एरिया मुझे कट करना है। और यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं इस तरह, जितना आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं वो यहाँ से आप ऐड कर देंगे इस तरीके से। इसके बाद हम सिंपली यहाँ से इसको ओके करेंगे तो देखिए जितने एरिया हमने सेलेक्ट किया था वो सारे एरिया यहाँ से डिलीट हो चुका है। तो आप इस तरीके से किसी भी इमेज का बैकग्राउंड जो है इसमें ms word के अंदर से डिलीट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे एक और पिक्चर को ओपन कर लेते हैं जिसके ऊपर हम प्रैक्टिस करके देखेंगे सारे ऑप्शन। तो नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन आता है हमारा करेक्शन का ऑप्शन। तो हमें क्या करना है, इसके अंदर पिक्चर्स के अंदर कुछ कलर करेक्शन करने हैं। तो यहाँ से हम क्लिक करेंगे, इसमें जो हमारा सारा ऑप्शन है ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट के ऑप्शन है। तो आपको अगर अपनी इमेज के अंदर ब्राइटनेस या फिर कॉन्ट्रास्ट की वैल्यूज़ को कम या फिर ज़्यादा करना है तो इसके अंदर हमें काफ़ी सारे वेरिएशन दे रखे हैं। तो आप इसमें से जो भी अप्लाई करना चाहते हैं सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो सिंपली आप यहाँ से इस तरीके से इसके अंदर वेरिएशन अप्लाई कर सकते हैं। इसमें काफ़ी तरह के वेरिएशन दे रखे हैं, जो भी आपको इस करना है सिंपली क्लिक करेंगे तो यहाँ से उसको अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है कलर।
और आपको कोई कलर के वेरिएशन लेने हैं तो आप यहाँ से भी कलर्स के वेरिएशन भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से भी इस पर जैसे ब्लैक एंड वाइट में भी करना है तो ब्लैक एंड वाइट का शेड भी इसके अंदर दे रखा है, तो आप इसको भी यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। और अगर मोर वेरिएशन पे जाएंगे तो आप अपने अकॉर्डिंग भी किसी कलर का भी वेरिएशन यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे हम नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारा आर्टिस्टिक इफेक्ट। तो आप चाहते हैं कि आपकी जो इमेज है वो एक आर्ट की तरह शो करे, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। ये जो हमारा ऑप्शन रखा है आर्टिस्टिक इफेक्ट, इस पर क्लिक करना है। तो आप इस तरीके से भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, जैसे पिक्सलेट वाला में करना है ये भी हम यहाँ से कर सकते हैं। और इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन दे रखे हैं, जो भी आपको यहाँ से यूज़ करना है सिंपली इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप उस शेड में इसको अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है कॉम्प्रेस पिक्चर। तो कॉम्प्रेस पिक्चर का यूज़ हम जब इसको प्रिंट करते हैं या फिर किसी वेब पे अपलोड करेंगे तब इसका यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है चेंज पिक्चर। चेंज पिक्चर से पहले हम एक ऑप्शन देखते हैं रीसेट पिक्चर। तो रीसेट पिक्चर का यूज़ बेसिकली क्या है कि जो हमने यहाँ से इमेज पहले स्टार्टिंग में ओपन करी थी वो कुछ अलग तरीके से दिख रही थी, लेकिन अभी हमने इसके अंदर काफ़ी सारी एडिटिंग कर दी है तो ये हमारी पिक्चर कुछ इस तरह से दिख रही है। तो हमें इसको रीसेट करके देखना है, तो हम इस पर क्लिक करके इसको रीसेट कर सकते हैं। इस तरह से जैसे आपने इसके अंदर काफ़ी सारी एडिटिंग कर दी है तो यहाँ से इसको रीसेट भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है चेंज पिक्चर। तो आपको क्या करना है, अपनी पिक्चर को इसमें से चेंज करना है। आप चाहते हैं कि ये वाली इमेज डिलीट हो जाए और इसके जगह पे रिप्लेस करके एक दूसरी पिक्चर ओपन हो जाए, तो इस पर चेंज पिक्चर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ करेंगे फर्स्ट ऑप्शन डिवाइस। तो आप यहाँ से किसी भी इमेज को ओपन कर सकते हैं। यहाँ मैंने क्लिक किया तो ये एक इमेज है, ये भी, तो यहाँ से इस इमेज को भी ओपन कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जो हमारे नेक्स्ट ऑप्शन मिलते हैं वो है इसमें पिक्चर स्टाइल ऑप्शन। तो आपको अगर पिक्चर स्टाइल के ऑप्शन यूज़ करने हैं तो इस पर हम पहले क्लिक कर देंगे। तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारे बॉर्डर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया, यहाँ से इस तरह के जो भी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे तो वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। ये जो सर्कल वाला है इसके अंदर आप देखेंगे नीचे शेडो का इफेक्ट भी आता है जो काफ़ी सही लगता है। इसके अंदर और भी ऑप्शन है तो आप यहाँ से इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आपको समझ में आ गया होगा। फिर यहाँ पे आता है पिक्चर बॉर्डर। तो पिक्चर बॉर्डर का ऑप्शन इसके नाम से हमें पता चल रहा है, क्योंकि जो हमने अब इसके ऊपर जो इसमें पिक्चर के स्टाइल डाले हैं, जैसे कि अगर हम सिंपल वाला पिक्चर पहले यूज़ कर रहे थे तो उसके अंदर कोई बॉर्डर नहीं था तो हम इसका यूज़ नहीं कर सकते। तो पहले हमें इसमें से किसी भी ऐसे इफेक्ट को सेलेक्ट करें जिसके अंदर बॉर्डर हो। तो मैंने अभी ये वाला इफेक्ट अप्लाई कर दिया जिसमें क्या है, इसमें बॉर्डर शो कर रहा है। तो अब क्या करना है, हमें बॉर्डर का कलर चेंज करना है। पहले इस पर हम क्लिक करेंगे तो अब आपको इसमें से जो भी कलर इसमें से यूज़ करना है, हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से इस तरीके से जो आपके पिक्चर का बॉर्डर है उसको आप यहाँ से चेंज कर पाएंगे ईजिली। फिर यहाँ पे जो और भी ऑप्शन दे रखे हैं, यहाँ से अगर नो फिल करेंगे तो बॉर्डर का जो कलर है वो शो नहीं करेगा, हट जाएगा। और यहाँ से मोर कलर्स पे क्लिक करके यहाँ से आप अपने खुद के कलर भी यहाँ से एडिट करके बना सकते हैं।
और अगर आपको इसकी विड्थ बढ़ानी है या फिर कम करनी है तो यहाँ पे आप इसकी विड्थ को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आपको जो बॉर्डर इसमें दिया गया है उसको आपको डॉट में करना है, डैश में करना है, तो वो भी आप यहाँ से कर पाएंगे। पहले आपको यहाँ से ब्लैक शेड में कोई बॉर्डर लेना है, इसके बाद आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो आप देखेंगे इसमें जो हमारा बॉर्डर है वो डॉटेड वाला अप्लाई हो चुका है। फिर यहाँ पे आता है हमारा नेक्स्ट ऑप्शन पिक्चर इफेक्ट। तो पहले इसको मैं पहले ही वाले इस पर कर देता हूँ, ये अच्छा लग रहा था क्योंकि। फिर यहाँ पे आता है पिक्चर इफेक्ट। तो आपको अगर अपने पिक्चर को थ्री डी में देखना है या फिर बॉबल इफेक्ट में देखना है या फिर शेडो लगाना है तो इसमें काफ़ी सारे इफेक्ट दे रखे हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, प्रीसेट का ऑप्शन है, तो ये सब हमारे, ये सारे हमारे अलग अलग यहाँ पे प्रीसेट्स दे रखे हैं, तो आप यहाँ से भी प्रीसेट्स को यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है शेडो इफेक्ट। तो आपको इसमें अगर शेडो लगाना है तो यहाँ से आप इसके अंदर शेडो भी अप्लाई कर सकते हैं, जो भी आपको शेडो यूज़ करना है। जैसे ये वाला अच्छा लग रहा है मेरे को, मैंने इस पर क्लिक कर दिया, तो इसमें हम शेडो भी अप्लाई कर सकते हैं। रिफ्लेक्शन देखनी है इसकी, तो यहाँ से इसके अंदर हम रिफ्लेक्शन भी देख सकते हैं। तो नीचे इसका ब्लर करके रिफ्लेक्शन जो है इसके नीचे शो करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे आता है ग्लो ऑप्शन। तो आपको अगर इसको ग्लो करना है तो ग्लो के भी इसमें अलग अलग वेरिएशन दे रखे हैं, तो आप इसको भी यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपको इसमें जैसे इसको थ्री डी में भी करना है तो यहाँ से इसको हम क्लिक करके थ्री डी में भी कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन भी आपको समझ में आ गए होंगे। फिर यहाँ पे आता है नेक्स्ट ऑप्शन पिक्चर लेआउट। तो आपको अगर क्या करना है, अपनी पिक्चर को किसी लेआउट के अंदर डालना है, जैसे इसमें अलग अलग शेप्स है और हम चाहते हैं कि इस पिक्चर के बारे में मुझे कुछ टेक्स्ट अगर टाइप करना है तो हम सिंपली यहाँ से कोई सा भी लेआउट यहाँ से यूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर यहाँ से हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं। जो भी आपको इसमें लिखना है वो आप ईजिली यहाँ पे क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें हमारे काफ़ी सारे ऑप्शन में मिल जाते हैं। फिर यहाँ पे आता है हमारा टेक्स्ट। तो ये ऑप्शन हमें इसके ऊपर कुछ नोट्स लिखने के लिए यूज़ करना होता है, बस इसका ज़्यादा यूज़ इसमें नहीं होता। फिर यहाँ पे आता है पोजीशन। तो पोजीशन तो हम इसकी जब सेट करेंगे, पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका पहले साइज़ छोटा करना है, क्योंकि अगर इसका साइज़ हम बड़ा रखेंगे तो ऑलरेडी वो पूरे पेज के ऊपर स्प्रेड रहेगा, काफ़ी बड़ा साइज़ रहेगा। तो पहले इसका साइज़ हमने छोटा कर दिया। तो हम चाहते हैं कि इसका जो साइज़ है वो पेज के टॉप में आए या फिर सेंटर में आए या फिर लेफ्ट राइट में आए। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ से हम पोजीशन ऑप्शन का यूज़ करेंगे। जैसे अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी हमारा डिफ़ॉल्ट ये वाला ऑप्शन ऑन रहता है। तो जैसे मैं इसको अगर यहाँ पे लेफ्ट वाला कर तो लेफ्ट में आ गई इमेज हमारी, सेंटर राइट करेंगे तो सेंटर राइट में आएगा। बिल्कुल सेंटर करना चाहते हैं तो यहाँ से इसको हम सेंटर भी कर सकते हैं। आपको इस ऑप्शन का यूज़ करने के लिए पहले आपको इमेज का साइज़ छोटा करना है और इमेज का साइज़ आप कैसे छोटा बड़ा कर सकते हैं, आप कॉर्नर पे जो डॉट दिख रहे हैं आपको आपको इन डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको नीचे की साइड में लेफ़्ट क्लिक करके ड्रैग करना है। तो आप यहाँ से इमेज का साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन है रैप टेक्स्ट, तो यहाँ से इसको हम रैप टेक्स्ट भी कर सकते हैं। जैसे अभी मैं यहाँ पे इसको टाइट फॉर्म में करना चाहता हूँ तो ये भी यहाँ से हम कर सकते हैं। और इसको मैं शो करने के लिए इसको पहले सर्कल में फिल कर देते हैं। तो अब इसको हम जहाँ भी रखेंगे तो क्योंकि उसको स्क्वायर फॉर्म में हमने कर दिया था तो उसको यहाँ से हम स्क्वायर फॉर्म में कर सकते हैं। और ये आप सारा ऑप्शन यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है बिहाइंड टेक्स्ट ऑप्शन, तो अगर बिहाइंड टेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे जो हमारी इमेज है वो टेक्स्ट के पीछे चली जाएगी, और इन फ्रंट करेंगे तो वो सामने भी यहाँ से इसको हम शो कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है next option, bring to front और सेंड टू बैक ऑप्शन का यूज़ करने के लिए पहले हमें दो इमेजेस को इंसर्ट करना पड़ेगा। तो एक इमेज को मैं इसको ओपन कर देता हूँ, और एक चीज़ और कि अगर इसको हमें कहीं मूव करना है तो हम इसको यहाँ से स्क्वायर मोड पे कर देते हैं, जिसके बाद इसको कहीं भी इजीली मूव कर सकते हैं। तो एक और इमेज को यहाँ से मैं फटाफट से ओपन कर लेता हूँ। मैंने इस वाली इमेज को भी यहाँ से ओपन कर लिया और इसको भी यहाँ से हम स्क्वायर मोड पे कर देंगे। स्क्वायर मोड पे करने के बाद इसको हम इजीली कहीं भी मूव कर सकते। तो इसके अंदर मैंने दो इमेजेस को ओपन कर लिया है। तो अभी मैंने दोनों को यहाँ से स्क्वायर मोड पे कर दिया। ये आपको ज़रूर से करना है, पहले दोनों को यहाँ से स्क्वायर मोड पे करना है रैप टेक्स्ट पे जाके। तो अब मुझे क्या करना है, जो ऊपर वाली इमेजेस को पीछे सेंड करना है, तो मैंने इस पर सेलेक्ट किया ऊपर वाली इमेज को और यहाँ क्या करेंगे उसको यहाँ से सेंड बैकवर्ड। तो जैसे यहाँ से मैं इसको सेंड बैकवर्ड करूँगा तो ये पीछे चली जाएगी, और उस इमेज को अगर वापस ऊपर लेके आना है तो हम इसी इमेज को दोबारा से सेलेक्ट करके इसको यहाँ से हम जाके कर देंगे इसको ब्रिंग फॉरवर्ड। तो आप इस तरह से इसको यहाँ पे सेंड बैकवर्ड और ब्रिंग फॉरवर्ड कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है सिलेक्शन पेन, तो इसके अंदर आप यहाँ से सारी इमेजेस को जो भी आपको इसको इमेज आपने यहाँ पे ओपन करी हुई है, यहाँ से आप इसको हाइड एंड हाइड कर सकते हैं। यहाँ से इसको हाइड ऑल करेंगे तो, और यहाँ पे इसको शो ऑल करके यहाँ पे इसको हाइड एंड शो कर सकते हैं। तो फिर यहाँ पे इसको हमने कभी कंट्रोल जेड कर दिया और दोबारा यहाँ पे हम जाएंगे पिक्चर फॉर्मेट पे। फिर यहाँ पे ऑप्शन था हमें अलाइन, तो अलाइन को यूज़ करने के लिए पहले इसका साइज छोटा करें क्योंकि हमें इसको अलाइन लेफ्ट राइट सेंटर करना है। तो मैंने इसका साइज दोबारा छोटा कर दिया। अलाइन में जाके हाँ मैंने इसका क्या करना है, इसको जैसे मैंने इसको लेफ्ट किया तो अगर इसको क्या करना है सेंटर करना है तो यहाँ से इसको हम सेंटर कर सकते हैं और यहाँ पे इसको राइट भी कर सकते हैं। यहाँ से टॉप बॉटम सारा ऑप्शन है, ये आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको अगर मिडिल करूँगा तो पेज के बिल्कुल टॉप में आ जाएगा। तो आप इस तरीके से इसको left right centre bottom and top में कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है ग्रुप ऑप्शन, तो ग्रुप ऑप्शन अभी आप देख सकते हैं, ये ऑप्शन अभी यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि इसके लिए हमें दो इमेजेस को ओपन करना पड़ेगा। तो मैं इसी इमेज को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। अब हम किसी इमेज को डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले उस इमेज को पहले सेलेक्ट करके फिर हम कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ में डी प्रेस करेंगे तो आप यहाँ से इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से इसको डुप्लीकेट कर दिया, तीन इमेजेस यहाँ से आ चुकी है।
तो अब मुझे क्या करना है, इसको ग्रुप करना है तीनों को। तो अभी सिंपली हम क्या करेंगे, मल्टीपल सिलेक्शन करने के लिए कंट्रोल को होल्ड करके दूसरी वाली इमेज पे क्लिक करेंगे। तो अभी तीनों हमने सेलेक्ट करिए, कंट्रोल प्लस क्लिक करके तो यहाँ से इसको हम ग्रुप कर सकते हैं इस तरीके से। तो तीनों ग्रुप हो जाएगी। इसको अनग्रुप करना है तो दोबारा यहाँ क्या करेंगे, इसको अनग्रुप। तो इस तरीके से आप इसको ग्रुप और अनग्रुप कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है रोटेट ऑप्शन, तो आप यहाँ से इसको ईजिली रोटेट कर सकते हैं। चार ऑप्शन यहाँ पे, तो आप यहाँ से इसको रोटेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आता है क्रॉप। तो अगर हमें किसी इमेज को क्रॉप करना है तो जैसे मुझे इस वाली इमेज को क्रॉप करना है, एक इमेज रखूँगा मैं, बाकी को डिलीट कर देता हूँ। तो मुझे इसको क्रॉप करना है, मैं चाहता हूँ जो ये मैट जो नीचे है सिर्फ मुझे ये एरिया चाहिए, बाकी सारा मुझे डिलीट करना है। तो हम सिंपली क्रॉप ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और क्रॉप पे क्लिक करने के बाद ये जो आपको कॉर्नर पे जो डॉट्स दिख रहे हैं, आपको इसको स्लाइडर्स को नीचे मूव करना है और जितना एरिया आपको यूज़ करना है सिंपली हम इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको एंटर कर देंगे तो ये हमारा एरिया क्रॉप हो जाएगा। फिर यहाँ पे आता है हाइट एंड विड्थ ऑप्शन, तो यहाँ से आप इसका साइज़ इजीली यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो दोनों का साइज़ यहाँ से प्रोपोर्शनली छोटा बड़ा कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे स्लाइडर्स पे क्लिक करना है और यहाँ से आप नंबर डाल के भी इसको छोटा फिर बड़ा कर सकते हैं और यहाँ से भी आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। मैंने पहले ही बताया था कि कॉर्नर पे जो डॉट्स है यहाँ से भी आप इसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट video में हम आगे के ऑप्शन सीखने वाले हैं। दोस्तों अगर video पसंद आई तो प्लीज़ video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे यूज़फुल वीडियोस आप तक पहुंचते रहे।